पाल कर मुंबाई से अयुध्या साइकिल लेकर निकले रामभक्त पान्से मल पहुँचने पर हिंदू संगटनों और समाच जन्रो निक्या स्वागत पालकर मुंबई से अयुद्या तक साइकल से अपनी यात्रा के लिए निकले दो साइकल यात्रे पांसे मल लगन विपुँचे जिनका विश्व हिंदू परसत बजरंगदल के पताधिकारियों कारेकरता उन्हें स्वागत क्या उन्हें जानकारी में बताया कि हिंदू धर्म के प्रतिजागरुकता और हिंदूों के धार्मी कस्तलों से सभी का पर्चे हो इस उद्देश के साथ उन्हें यात्रा प्रारम की वे करीब सोलस सो किलिमेटर की यात्रा तै करेंगे उन्होंने बताया अपनी यात्रा के दोरान भगतों से एक रुपया रासी स्यक्षा के दान से शुरू प्राप्त करते हैं और उस रासी को भगवान से राम के भवे मंदिर में दान सो रूप भेंट करेंगे उनकी स्वागत की समय उपस्तित वही पताधिकारी हरिजादों ने बताया हिंदु धर्म के लिए बहुत गौरों की बात है कि भव्य मंदिर निर्माण के बाद भगवान राम की प्राणपतिष्ठा महोसो होने जा रहा है इसमें लाखों की संख्या में श्रधालू सभागिता करेंगे इस उसर पर संदीप पाटिल प्रित्त जाध हो इस्वर मोरे ललित मोरे अविनास पमार सहित अन्य लोग मौजूद रहेंगे पांसे मलसी सावन भंडारे की रिपोर्ट जागरुपता, इंदुत्वा की जो जागरुपता है वो हमें पहरानी है मेरा नाम है अंकेश गुपता, मेरा उम्र है 24 साल और मेरे नेवालाव काशी से लेकिन मैं रहता हूँ फिलाल अभी पालगर में और हमारा उद्देश यही है कि जितने भी भारत में मंदिर है, देवस्तान है, भगवान के स्तान है कई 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 किसी को नहीं भी पता है, कुछ-कुछ तान लोगों को पता है हम साइकल से यात्रा करके ये समको दिखाना चारहे हमारी यूटूब चैनल के मात्यम से जो कि ए एक्स्प्लोरिंग भारत नाम से और हमने इसके पहले पहली यात्रा हमारी हुई थी पालगर से द्वार का जो कि 900 किलोमेटर की कि थी हमने और अभी हम पालगर से आयुध्या श्रीराम जी के दर्शन करने जा रहे है राममंदिर के दर्शन करने जो कि यह 16-100 km की यात्रा है हमारी और अभी हम मौझूद है पांसे मल में यात्रा कब शुरू की और कब तक पहुंचे गया यात्रा शुरू कि हमें हो गया है 22 डिसेंबर को हमने किया था जो कि हमें 8 दिन पूरे हो गया और हमने ऐसा संकल लिया गिए अट्रा से 19 तारिक तक तो पहुचना है जनवरी में जो कि 24 आप क्या करते हो हमारा काम है मोटर इंशॉर्ण्स का दोनों का हमारा वही काम है और चलते चलते हम वही काम कर सकते क्योंकि दूसरा काम तो हमें नहीं की होगा बहुत बहुत